आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक ऐसी रेसिपी जिसे भी ये सब्जी पसंद भी ना होगी ना, वो भी उंगलियां चाट चाट कर खाएगा। ये मेरी गारंटी है, तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर करना। और चलिए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने ले लिए है तरोई। तो ये जो लाइनिंग वाली तरोई है वो वाली तरोई ली है। आप चाहे तो इसकी जगह गिलकी भी ले सकते हैं जो कि प्लेन होती है। छिलके उतार लेना है और एक एक सिंगल सिंगल चीरा लगा लेना है और बड़े बड़े पीस में कट कर लेना है। दो चम्मच इसमें डाल देंगे बेसन, दो से तीन चम्मच ही इसमें डाल देंगे दही और इसी के साथ में हम इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची और थोड़ा सा नमक। इसी के साथ में एक दो चम्मच इसमें छोटे चम्मच भर के तेल डालेंगे और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी, जिसे थोड़ा सा रोस्ट किया था और फिर हाथों से इस तरह से क्रश करके डाल दिया है। कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सारा कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। गैस पर एक पैन चढ़ा लेना है, एक बड़ा चम्मच के करीब तेल डालना है। तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है और जो गिल जो तरोई हमने तैयार करी है ना, मसाले को अच्छे से कोट करके उसको डाल देना है इसमें पैन के अंदर। और उसके बाद में इसको हमें हंड्रेड परसेंट कुक नहीं करना है, बस दो मिनट के लिए इसे पकाना है ताकि जो मसाले हमने डाले ना इनका फ्लेवर इसके अंदर तक चला जाए और जब ये सब्जी बनके तैयार हो ना तो सब इसके फैन हो जाए। तो इस तरह से सेम वे में आपको क्या करना, शुरुआत में थोड़ी देर के लिए इस तरह से पकाना है और जब ये थोड़ी थोड़ी सी जब ये सेट होने लग जाए ना तब हमें इसे अलटना पलटना है ताकि जो सारे मसालों का फ्लेवर है अच्छे से चला जाए और ये बीस से तीस परसेंट तक कुक हो जाए। बहुत ही आसानी से हो जाएगा और बिल्कुल भी गैस के मतलब जो है ना पैन के में नहीं चिपकेगी और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसी टाइम भी इतनी मस्त खुशबू आ रही है ना कि मतलब बनने के बाद तो बहुत ही गजब की बनी थी। सब जने रेसिपी पूछ रहे थे, बहुत ही टेस्टी बनी थी। एक बार ट्राई ज़रूर करना मेरे कहने पे। तो इस तरह से तैयार कर लेना है। अभी साइड में रख देंगे इसे। फिर से गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाई है, एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है। अभी इसमें डाल दिया एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक डाल दिए काली वाली इलायची। इसी के साथ में आधा चम्मच राई डाली है और आधा चम्मच ही इसमें डाल दिया है जीरा। इन सबको अच्छे से तिड़कने देंगे और यहाँ पे एक चौथाई चम्मच डाल दिया हींग का पाउडर। आप चाहें तो इस सब्जी को घी में भी बना सकते हैं या फिर तेल के साथ बटर भी डाल सकते हैं। अभी इसमें डालेंगे हरी मिर्च और लहसुन को मैंने कूट लिया था साथ में। आप जिंजर गार्लिक जो पेस्ट आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको हमामस्ते में कूट लिया था अच्छे से। इसे डाल दिया है और थोड़ा सा इसे पकाना है, मतलब इसका कच्चापन दूर हो जाए इस तरीके से इसे पका लेना है। तो अभी देख सकते हैं हल्का हल्का गोल्डन हो गया है। तो यहाँ पे दो छोटी साइज़ की प्याज थी, उसको मैंने बारीक बारीक कट किया था, वो इसमें डाल देना है और अच्छे से गोल्डन कर देना है। अभी इसमें बेसिक से मसाले ऐड कर देते हैं, जिसमें है लाल मिर्च, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। इन सबको मिला के अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ा सा इसमें जो पानी डालना है। तो पानी हम क्या करेंगे, जिसमें हमने गिलकी को जो तैयार किया था, कोटिंग करी थी ना, उसी में थोड़ा पानी डाल देंगे ताकि जो उसके चिपके हुए मसाले वो भी सब इसमें आ जाएंगे।
तो वही पानी मैंने मतलब थोड़ा सा पानी लिया था आधा कप, उसके अंदर मिलाया और वो पानी इसमें ऐड कर दिया है। थोड़ा सा इसे पका लेंगे और जब ये हल्का सा पक जाएगा मसाला, देखो अभी थोड़ा थोड़ा ऑयल सेपरेट हुआ है, तो यहाँ पे दो टमाटर को पीस लिया था वो इसमें ऐड कर दिया है। और अभी इसमें एक पेस्ट ऐड कर रही हूँ जो इसकी टेस्ट को चार चांद लगा देगा। ये पेस्ट है, मैंने यहाँ पे पाँच से सात काजू और पाँच से सात बादाम, दो चार मखाने लिए थे और इनको अच्छे से पीस लिया था। एक जो चाय का कप होता है, एक कप दूध डाल के अच्छे से पीस लिया, बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। और देखो इसे भी अच्छे से पका लेना है, हल्का सा चिपकेगा तो थोड़ा दो से पाँच मिनट लग जाएंगे, अच्छे से पका लेना। फिर जार में थोड़ा सा पानी डाला है, मतलब लगभग एक कटोरी के करीब, और जो गिलकी हमने मतलब जो तरोई हमने तैयार करी थी ना, वो तरोई इसमें डाल देनी है। तो अभी देख सकते हैं तरोई तरोई के अंदर भी है ना खूब सारा पानी होता है, तो बहुत ज़्यादा पानी हमें ऐड नहीं करना, या फिर आप डिपेंड करता है आपको इसकी कैसी कंसिस्टेंसी चाहिए। अगर आपको थोड़ा सा लिक्विड चाहिए, हल ज़्यादा रेसे वाली चाहिए तो डाल सकते हैं, बाकी ज़्यादा पानी ना डालें। अगर आपको जैसा टेक्सचर चाहिए ना पनीर की सब्जी जैसा, तो आप कम पानी में इसे बनाएं। अभी देख सकते हैं लगभग ये बन गई है, तो हम इसमें डाल रहे हैं गरम मसाला, साथ में ना कसूरी मेथी रोस्ट करी हुई है जो मैंने पहले भी थोड़ी डाली थी और थोड़ी अभी डाल रही हूँ। थोड़ा सा इसका टेस्ट बैलेंस करने के लिए इसमें डाला है शक्कर, आधा चम्मच के करीब शक्कर डाली है। अच्छे से मिक्स कर लेना है और अभी डाल देते हैं इसमें कटी हुई हरी धनिया। तो इस तरह से सब्जी बनाते हैं ना, मतलब इतनी गजब की खुशबू आ रही, सिंपल सी तरोई इतनी टेस्टी हो जाती है ना कि इसको सब उंगलियां चाट चाट कर खाने वाले, मेरी गारंटी है। अगर आपको पसंद ना आए ना इस तरह से बनाने के बाद भी, तो मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मुझे इतना कॉन्फिडेंस है, मैंने इस तरीके से बनाया था और घर में सबको बहुत पसंद आई थी। क्योंकि सिंपल सब्जियां खा खा के हम बोर हो जाते हैं, मतलब हफ्ते में एक बार तो ऐसा होता ही है कि चलो थोड़ा टेस्ट चेंज हो जाए। तो जब भी आपका मन कर रहा हो ना कि यार सिंपल सिंपल घर का खाना खा खा के बोर हो गए हैं, तो इस तरीके से बनाना बहुत ही गजब की और बहुत ही हेल्दी सब्जी है। तरोई खाना हेल्दी होता है, हरी सब्जियां खाना हेल्दी होता है, तो इस तरह से ट्राई करना। देखिए इसका टेक्सचर देखिए, मैंने इसमें बहुत ज़्यादा पानी वगैरह नहीं डाला था। आप चाहें तो हल्की सी इसकी कंसिस्टेंसी है ना रनी रख सकते हैं, और अगर आपको काजू बादाम ऐड नहीं करना है तो दूध की मलाई को भी ऐड कर सकते हैं, या फिर काजू बादाम के साथ में और दूध की मलाई भी ऐड कर सकते हैं, ताकि ये और टेस्टी और क्रीमी हो जाए। तो डिपेंड करता है जितनी चीज़ें आप अच्छी अच्छी डालोगे उतना ही टेस्ट अच्छा आने वाला है। लेकिन सेम एज it is आप ट्राई करना, आप इसके फ़ैन होने वाले हैं, ये मेरी गारंटी है। तो अगर इसे बनाते हैं तो अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना।